दोस्तों मार्केट के अंदर हमें शॉर्ट टर्म अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल चुका है। साथ ही साथ अगर आप डेली कैंडल भी देखोगे तो वो भी यहाँ पे 51 ईएमए के ऊपर क्लोज हो चुकी है। तो क्या यहाँ पे रियल पंप की स्टार्टिंग हो चुकी है या फिर अभी मार्केट के अंदर Dump आना बाकी है, ये सब चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर समझेंगे। साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने Telegram को अभी तक ज्वाइन नहीं करा तो आप ज्वाइन कर लो, क्योंकि कल भी Telegram के ऊपर मैंने आपके साथ एक फ्री में ट्रेड शेयर करी थी, जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि मैटिक के अंदर एक ब्रेकआउट हो चुका है, परफेक्टली रिटेस्ट कर रहा है। एंड आप अभी देख सकते हो मैटिक यहाँ पे परफेक्टली अपने टारगेट को यहाँ पे हिट कर चुका है और लगभग अच्छा खासा प्रॉफिट हम यहाँ पे बना चुके हैं। एक मैंने आपको बाइंग यहाँ कहीं पे बताई थी मैटिक के अंदर, उसके बाद फिर यहाँ ब्रेकआउट पे बताई थी रिटेस्ट पे, एंड देख सकते हो यहाँ पे हम तेरह परसेंट तक लगभग पंप ले चुके हैं आराम से। अगर आपने फाइव एक्स पे भी लिया होगा तो अच्छा खासा प्रॉफिट आपको यहाँ पे मिल गया होगा। तो Telegram मस्ट है ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर देखा, बिल्कुल फ्री है, ज्वाइन कर लेना। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हम बात करते हैं बिटकॉइन के बारे में कि नेक्स्ट मोमेंट हमें क्या देखने को मिल सकता है। फ्री न्यूज़ के ऊपर चलेंगे तो फोर आवर चार्ट आप देख सकते हो, सिंपली यहाँ पे फॉलिंग वेज बन रहा था, फॉलिंग वेज के अंदर यहाँ फेकआउट आया था। फेक आउट आने के बाद यहाँ पे फॉलिंग वेज के अंदर प्राइस दोबारा से घुसा एंड इसको ब्रेकआउट दे दिया। अब ब्रेकआउट देने के बाद मैंने आपसे एक चीज़ बोली थी कि यहाँ पे नाइन ई पे सपोर्ट लेके प्राइस पंप करेगा, ज़्यादातर चांसेस रहेंगे। एंड वही चीज़ हमें यहाँ पे होती हुई दिखी, प्राइस नीचे आया, रिटेस्ट करा नाइन ई एम ए को और फिर पंप करना यहाँ से स्टार्ट कर दिया। एंड वैसे ही सेम मूवमेंट हमें शॉर्टर टाइम फ्रेम के अंदर देखने को मिला, जो हमने कल की वीडियो में एक्सपेक्ट करा था कि ट्वेंटी फोर थाउजेंड डॉलर को हम हिट कर देंगे। आप देख सकते हो चार्ट के अंदर भी यहाँ पे पूरा एरो मैंने यहाँ पे बना रखा था कि इस तरीके से मूवमेंट होगा। तो अब यहाँ पे क्या मूवमेंट हमें देखने को मिलेगा, तो मेरे हिसाब से अभी जो है प्राइस एक रेजिस्टेंस के ऊपर है। अगर यहाँ पे आप ये वाला चार्ट देखोगे वन आवर का, आपको क्लियर देखने को मिलेगा प्राइस यहाँ पे इस एरिया में एक रेजिस्टेंस ले रहा है। एंड अभी आप देख सकते हो यहाँ पे एक राइजिंग वेज चैनल हमें देखने को मिल रहा है शॉर्टर टाइम फ्रेम के अंदर। अब राइजिंग वेज जो होता है जनरली आप लोगों को पता होगा एक बियरिश पैटर्न होता है, एंड अगर ये नीचे की साइड ब्रेकआउट होता है तो हमें एक Dump भी देखने को मिल जाता है। हालांकि अभी कोई सेल सिग्नल हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिला, लेकिन चांसेस हाई रहेंगे कि twenty three thousand two hundred fifty dollar को रिटेस्ट करने के बाद प्राइस आए। देन अगर पंप भी प्राइस को करना है तो प्राइस रिटेस्ट पहले करे, इस लेवल को गिर के आए यहाँ पे, फिर यहाँ पे हमें अगला पंप देखने को मिले। एंड जनरली पंप्स ऐसे ही आते हैं, आप यहाँ पे भी देख सकते हो प्राइस ने पहले ब्रेकआउट करा, फिर इस लेवल को रिटेस्ट करा, फिर पंप हमें देखने को मिला। तो वही चीज़ यहाँ पे भी एक्सपेक्टेशन होगी, रिटेस्ट करने आएगा फिर हमें अगला पंप यहाँ पे देखने को मिलेगा अगर प्राइस को ऊपर भी जाना है तो। तो होपफुली आपको यहाँ पे क्लियर हो गई होगी कि आपको यहाँ पे बाइंग भी करनी है तो कैसे करनी है कि रिटेस्ट हो ये लेवल तो हम यहाँ पे बाय कर सकते हैं, एक अच्छा मौका मिलेगा। बाकी बाइंग मैंने आपको कल भी बता दी थी, तो आप चाहो तो अभी प्रॉफिट बुक कर सकते हो या अपने स्टॉप लॉस को शिफ्ट कर सकते हो अगर आपने कल बाइंग करी थी तो। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करने का डेली चार्ट की, तो यहाँ पे आप देख सकते हो 51 ईएमए के ऊपर डेली कैंडल क्लोजिंग हो चुकी है, जो कि यहाँ पे बुलिश सिग्नल है हमारे लिए। एंड डेफिनेटली ये काफ़ी दिनों बाद हमें होती हुई दिखी। अगर आप पिछले टाइम में देखोगे लगभग दो तीन महीने से इसके ऊपर तक नहीं जा पा रहा था प्राइस, एंड यहाँ पे तो डेली कैंडल बना ली, जो कि एक काफ़ी बड़ी बात है। साथ ही साथ एक चीज़ हमें और देखने को मिली है कि वीकली चार्ट के अंदर भी यहाँ पे अगर हम बात करें वीकली टाइम फ्रेम में, तो यहाँ आप देख सकते हो जो हमारा 200 मूविंग एवरेज है उसके ऊपर प्राइस आ चुका है, और अगर वीकली कैंडल्स के ऊपर क्लोजिंग हो जाती है तो ये प्राइस के लिए सुपर बुलिश हो जाएगा। एंड यहाँ पे प्राइस लॉन्गर टाइम फ्रेम के अंदर भी हमें बुलिश देखने को मिलेगा, एंड यहाँ पे एक अच्छा अपसाइड हमें परफेक्टली देखने को मिल सकता है लगातार वाला।
तो ये एक ट्रेंड रिवर्सल का सिग्नल हो सकता है। अगर वीकली कैंडल इसके ऊपर क्लोज हो जाती है तो हम मान सकते हैं कि यहाँ पे प्राइस ऑल टाइम हाई की तरफ भी बढ़ सकता है। अभी सुनने में थोड़ा अजीब लगता है क्योंकि काफ़ी टाइम से हमने लगातार डंप्स देखे हैं तो बिलीव करना थोड़ा मुश्किल होता है, बट हाँ मार्केट के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जो कि बुलिश सिग्नल मार्केट के अंदर दिखा रही हैं। अभी कंफर्म नहीं हुई है, टाइम लगेगा कंफर्म होने में, जैसे भी होंगी मैं आपको बता दूंगा। लेकिन अभी भी आप देख सकते हो 200 मूविंग एवरेज के ऊपर अगर क्लोजिंग हो गई तो ये डेफिनेटली एक बहुत ही बड़ा बुलिश सिग्नल यहाँ पे होगा, क्योंकि आप 200 मूविंग एवरेज को देख सकते हो, जब भी इसके ऊपर कैंडल क्लोजिंग हुई है तो वो बियर मार्केट का एंड रहा है और उसके बाद मार्केट एक लंबे अप ट्रेंड के अंदर चली गई है। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा सिग्नल हमारे लिए मिल जाएगा अगर ऐसा होता है तो। साथ ही साथ यहाँ पे डेली कैंडल तो हो चुकी है ऑलरेडी क्लोज, तो देखते हैं अब यहाँ से बाहर कैसा मूव करते हुए हमें दिखता है। बाकी यहाँ पे अगर आपके पास कोई सेलिंग का सिग्नल शॉर्ट टर्म में आएगा तो मैं आपके साथ वो भी शेयर कर दूंगा। यहाँ पे मैं basically UT bot alerts use कर रहा हूँ वन आवर चार्ट के अंदर अपने हिसाब से कॉन्फ़िगरेशन करके, वो मैं आपको किसी और वीडियो में समझाऊंगा कैसे इसको यूज़ करते हैं। नेक्स्ट मूविंग ऑन, यहाँ पे हम बात करें निफ्टी फिफ्टी और एस एम पी फाइव हंड्रेड के बारे में, तो आप दोनों को देख सकते हो, दोनों ही ऑलमोस्ट एक रेजिस्टेंस के आसपास हैं। तो अगर यहाँ पे एस एम पी फाइव हंड्रेड जो है नेगेटिव खुलता है, डायरेक्शन लेके खुलता है, तो हायर चांसेस रहेंगे कि बिटकॉइन के अंदर भी इसी लेवल से हमें रिजेक्शन देखने को मिले। पहले रिटेस्ट करना है, देन हमें अगला पंप देखने को मिले। और ये मेरी एक्सपेक्टेशन भी पर्सनली है कि रिटेस्ट एक ज़रूरी होता है अगर मार्केट के अंदर रियल पंप चल रहे हैं तो। साथ ही साथ आप देखोगे वॉल्यूम भी आपको लो होती हुई दिखेंगी, जो कि एक इंडिकेट करता है कि रिटेस्ट कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर आना चाहिए, देन उसके बाद अगला पंप हमें देखने को मिलना चाहिए। बाकी अगर आप न्यूज़ ओवरऑल देखोगे तो न्यूज़ पहले तो अच्छी आई थी न्यूज़। अगर हम बात करें zero point seven five B P S के हिसाब से बढ़ाया गया था इंटरेस्ट को, ये भी बताया गया था कि सितंबर से पहले अब यहाँ पे दोबारा नहीं बढ़ाया जाएगा इंटरेस्ट रेट। तो ये काफ़ी अच्छी थी मार्केट के लिए, क्योंकि काफ़ी लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ज़्यादा रेट के हिसाब से यहाँ पे इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा, बट इतना ज़्यादा नहीं बढ़ा। लेकिन उसके बाद एक और बड़ी न्यूज़ यहाँ पे आती हुई दिखी, वो क्या आती हुई दिखी हमें, जीडीपी रेट यहाँ पे निकल के आया बेसिकली यूएस का, यहाँ पे पता चला है दो रो में लगातार यहाँ पे नेगेटिव आई है जीडीपी यूएस की, जिसका मतलब होता है कि एक तरह से टेक्निकली हम माने तो रिसेशन आ चुका है। तो ये एक थोड़ी सी नेगेटिव न्यूज़ है जिसका इंपैक्ट अभी तक मार्केट के ऊपर पड़ता हुआ नहीं देखा, एंड मे बी एक करेक्शन आए मार्केट के अंदर, क्योंकि मार्केट इस टाइम पर रेजिस्टेंस के आसपास है एंड ये न्यूज़ भी आ चुकी है, एंड वो हमारा एक रिटेस्ट भी हो सकता है। और रिटेस्ट अगर हम बात करें, अगर मार्केट को परफेक्ट रिटेस्ट करना है तो बहुत इंपॉर्टेंट है मार्केट के लिए कि मार्केट अभी जो लेवल पर चल रही है यहाँ से करके पहले twenty three thousand two hundred fifty dollar पर है, देन यहाँ पे एक कंफर्मेशन कैंडल बनाए तो हम यहाँ से एक बाय ले सकते हैं परफेक्टली, जो हमारा ऊपर तक हमें साथ दे सकता है। अभी मैं की मैं बात करूँ तो अभी मुझे लगता है कि ये लेवल टूटते ही, जैसे ये ट्रेंड लाइन टूटती है तो यहाँ पे हमें शॉर्टर टाइम फ्रेम के अंदर वन आवर चार्ट के अंदर एक शॉर्ट अपॉर्चुनिटी देख लेनी चाहिए। तो ये आज के लिए अपडेट था ओवरऑल। अगर यहाँ पे हम बात करें ऑल्ट कॉइन्स के बारे में तो सेम वही मूवमेंट रहेगा जैसे ही बिटकॉइन का है। अभी हम बात करें Ethereum के बारे में, Ethereum आप देख सकते हो रेंज वन मूवमेंट था, रेंज तोड़ी, उसके बाद परसों ब्रेकआउट करा। अब यहाँ पे एक रेजिस्टेंस के पास है, चांसेस हाई रहेंगे रिटेस्ट करने, यहाँ पे नाइन ई पे आएगा या फिर यहाँ पे सोलह सौ चालीस पचास डॉलर के आसपास आता हुआ दिखेगा। मैटिक के अंदर ऑलरेडी ब्रेकआउट हो चुका है, बता चुका हूँ, यहाँ पे रिटेस्ट कर रहा है, मैटिक रिटेस्ट करना आएगा नाइन ई एम ए को, देन उसके बाद शायद हमें दूसरा पंप देखने को मिले। सोलाना के अंदर भी रिटेस्ट मैं एक्सपेक्ट करूँगा कि प्राइस पहले थोड़ा नीचे आएगा, फिर हमें पंप देखने को मिलेगा, अगर पंप भी प्राइस को करना है तो।
रून के अंदर भी मैं एक्सपेक्ट करूंगा एक यहाँ पर रीटेस्ट जो कि इस लेवल का हो सकता है, उसके बाद पंप। फिर हम बात करें कार्डोनो की, कार्डोनो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के आसपास है, यहाँ से मुझे लगता है प्राइस थोड़ा नीचे जाना चाहिए। अगर आप बात देख यहाँ पे देख सकते हो तीसरी बार रिटेस्ट कर रहा है, तीसरी बार टेस्ट कर रहा है इस ट्रेंड लाइन को या फिर इस रेजिस्टेंस को, तो प्राइस यहाँ पे ज़्यादातर चांसेस हैं कि नीचे की साइड जाएगा और यहाँ पे आप स्टॉप लॉस ला के क्विक शॉर्ट भी ले सकते हो अगर चाहो तो कार्डोनो के अंदर। बाकी अगर इसको ब्रेकआउट करता है, यहाँ पे फोर आवर कैंडल बनाता है, तो फिर हम बाय करने का भी देख सकते हैं। Bnb के अंदर भी सेम वही ट्रेड लेके रिटेस्ट करने आ सकता है। Bnb 274 के आसपास लगभग आप देख सकते हो अगर बाय करना चाहते हो तो। निफ्टी फिफ्टी भी एक रेजिस्टेंस के आसपास है, तो सभी चीज़ एकदम सेम चल रही है कि एक रिटेस्ट आएगा, प्राइस थोड़ा नीचे आएगा पहले, फिर अगला पंप हमें देखने को मिलेगा। शॉर्टर टाइम फ्रेम के अंदर ये कहानी यहाँ पे चल रही है। बाकी अपडेट्स Telegram के ऊपर आपको मिल जाएंगी, ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने दे दिया।